हाय एवरीवन, तो आज मैं इस वीडियो में बात करने जा रही हूँ कि हम अपने बच्चों का screentime कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। मतलब कि उनका mobile, आईपैड, लैपटॉप्स या टीवी, इस सब पे जो वो टाइम स्पेंड करते हैं उसको हम कैसे विद टाइम कम कर सकते हैं। ये कोई वीडियो मैं ज्ञान देने के लिए नहीं बना रही हूँ, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है क्योंकि मेरी भी पाँच साल की बेटी है और जो लोग जानते हैं मायरा को वो जानते होंगे कि वो बहुत ज़्यादा एडिक्टेड थी फ़ोन से, आईपैड से। लेकिन over the period of time अब जब वो पाँच साल की हो गई है तो उसका screentime एकदम मिनिमम हो गया है। सो ये मैंने कैसे किया है वो जर्नी मैं आपको दिखाने वाली हूँ आज इस वीडियो में। तो सबसे पहले तो इसके लिए आपको खुद बहुत डिटरमिन्ड होना पड़ेगा, बहुत स्ट्रांग होना पड़ेगा। हम आजकल की जनरेशन के जो पेरेंट्स हैं वो क्या करते हैं कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, ना ही हम बच्चों से ऊँची आवाज़ में बात करते, ना मारते, ना ही हम चाहते कि बच्चों को साइकोलॉजिकली कुछ भी फील हो। लेकिन क्या होता है कि मारना डांटना सब कुछ गलत होता है, लेकिन बच्चे के अंदर थोड़ा सा माँ बाप का डर होना चाहिए, रिस्पेक्ट तो वो ऑब्वियसली करते हैं। तो आपको उसके लिए बहुत स्ट्रांग होना होगा। पहला पॉइंट है कि आपको अपने स्पाउस यानी कि अपने पार्टनर की हमेशा बच्चों के सामने रिस्पेक्ट करनी है। आपने देखा होगा कि जब हम लोग कुछ करते रहे तो मम्मी बोलती थी कि मैं पापा को बता दूंगी, ऐसा मत करो, जबकि पापा मारते कभी भी नहीं थे, हाथ कभी नहीं उठाया, डांटा भी नहीं, ऊंची आवाज़ में भी बात नहीं करी, लेकिन आंखों का डर होता था। और या फिर पापा बोलते थे कि ऐसा करोगे तो मम्मी से शिकायत होगी, आपकी मम्मी को अच्छा नहीं लगेगा, तो हमें भी लगता था कि मम्मी को हर्ट होगा, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। तो same psychology goes for now kids also. तो सबसे पहले तो आप अपने बच्चे के दिमाग में डालिए कि जो आप अपने पार्टनर हैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और उन्हें भी उनकी उतनी रिस्पेक्ट करनी है। तो बच्चे के दिमाग में रहेगा कि मुझे अपने मम्मी पापा की बात माननी ही माननी है। और फिर भी अगर आपका बच्चा टैंट्रम्स थ्रो कर रहा है, मेरा भी करता था, मायरा बहुत करती थी, लेकिन कितनी देर तक करेगी, एक दिन, दो दिन, चार दिन, हफ्ता, दस दिन, बस, इससे ज़्यादा नहीं करेगी। दस दिन बाद वो समझ जाएगी कि अब मेरी बात नहीं मानी जा रही है तो मुझे उनकी बात माननी ही पड़ेगी। तो ये हो गया मेरा पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि आपको एक टाइम एलोकेट करना है कि बस आपको इतना ही screentime मिलेगा, से आपको पंद्रह मिनट दिन का मिलेगा जब आप कुछ वीडियोस देख सकते हैं। तो आपके पास यूट्यूब पे भी फीचर होता है चाइल्ड लॉक का, पेरेंटल लॉक का, या तो वो लगा दीजिए, तो या आप फ़ोन में जो चाइल्ड लॉक होता है वो लगा दीजिए। तो एक तो आप मॉनिटर करते रहिए कि बच्चा क्या देख रहा है और कितने टाइम के लिए देख रहा है, वो भी आप मॉनिटर करिए। उससे ज़्यादा आपको देना ही नहीं है, चाहे आप कितने भी बिजी हों।
अब अगर हम बच्चे का screentime कम कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हमें उसको डिस्ट्रैक्ट करके रखना है। डिस्ट्रैक्शन is the key. आप बच्चे को जितना डिस्ट्रैक्ट करेंगे, इन्वॉल्व करेंगे दूसरे एक्टिविटीज़ में, उतना बच्चा फ़ोन नहीं मांगेगा। तो वो क्या-क्या एक्टिविटीज़ है मैं आपको अपने एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताती हूँ। एक तो आप फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन या कोई भी ऑनलाइन मीडियम या ऑफलाइन शॉप से जाकर पहले अच्छी अच्छी एक्टिविटी बुक्स ले आइए, जैसे कि मैंने ली है। So age wise activity books मिलती हैं या आपकी प्री स्कूल से लेकर बड़े होने तक मिलती हैं। तो आप बुक्स को ऐड करिए बच्चे की लाइफ में। किंडल वगैरह सब ठीक है, लेकिन फिर भी ये सारी चीज़ें जो है लॉन्ग टर्म में बच्चे को ओबीस बनाएंगे, आइज़ को इफेक्ट करेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। सो आपको हार्ड कॉपी जो बुक्स की होती है पहले वो लेकर आइए और बच्चे को एक टाइम दीजिए कि हाँ दिन में आधा घंटा एक घंटा आपको बैठ के ये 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 पेजेस करने ही हैं। उसके बाद आपको फिज़िकल एक्टिविटी बच्चे की ज़रूर इनकलकेट करनी है डेली रूटीन में। जो मायरा के पीडियाट्रिशियन है उन्होंने भी बोला था कि बच्चे के लिए सनलाइट बहुत ज़रूरी है, फिज़िकल एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है। सो, अगर आप पार्क नहीं लेके जा पा रहे हैं बच्चे को, या आप टेरेस पे नहीं खिला पा रहे हैं क्रिकेट, फुटबॉल या कोई भी और एक्टिविटी, हाइड एंड सीक कुछ भी, तो फिर आप कोई हेल्प हायर कर लीजिए, आप मेड रख लीजिए या आप अपने घर में और फैमिली मेम्बर्स होंगे उनकी हेल्प लीजिए। लेकिन आपको ये करना ही पड़ेगा कि बच्चे की half an hour one hour की डेली फिजिकल एक्टिविटी हो, जिसमें वो धूप में जाए, सन ले थोड़ा सा, और उसके बाद उसका थोड़ा दौड़ना भागना हो ताकि वो थके भी, उसकी इम्यूनिटी भी बूस्ट हो। So physical activity is very very important. उसके अलावा आप एज वाइज बच्चे के टॉयज़ लाइए, जैसे कि रोल प्लेस टॉयज़ होते हैं, kitchen set, doctor set, beauty set, police set, army set, builder set, ऐसे बहुत सारे होते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल रेंज पे मार्केट में मिलते हैं। सो आप रोल प्लेस के टॉय लाइए और बच्चे के साथ वो खेलिए, उससे बच्चे की you know brain storming भी होगा कि अच्छा पुलिस क्या करता है, डॉक्टर क्या करता है, कैसे वो करते हैं, वो सारी चीज़ें। प्लस एजुकेशनल टॉयज़ होते हैं, जैसे कि मैंने पिज़्ज़ा वाला लिया है या जो भी है, तो इसमें बच्चे को मैथ्स आएगा, उसमें बच्चे को थोड़ा सा उसका ब्रेन स्टॉर्मिंग होगा, कहाँ पे क्या टॉपिंग्स डालना है, इन्हें ऐड करेंगे तो क्या नंबर आएगा। सो, ऐसे टॉयज़ आपको लाने हैं जो उसके एज वाइज होते हैं बच्चे के, जिससे उसका ओवरऑल डेवलपमेंट हो इंडोर में भी। मैंने तो एक डांस रूटीन मायरा के साथ रखा है कि रोज़ हम 40 मिनट्स 45 मिनट्स डांस करते हैं साथ में। इससे क्या होता है कि मेरा भी वेट लॉस जर्नी थोड़ा इजी हो रहा है, प्लस मायरा के साथ मेरा एक बॉन्ड बन रहा है, सो she feels connected कि हाँ मदर डॉटर टाइम हमें मिल रहा है, और उसके लिए बहुत अच्छा फिजिकल एक्टिविटी भी है। तो बाहर भी नहीं जा पा रही है तो आप घर में डांस करिए, बच्चे को योगा सिखाइए, बेसिक योगा, कपाल भारती हो गया, अनुलोम विलोम सारे बच्चे कर लेते हैं। सो मायरा भी बहुत ही ईजीली कर लेती है। तो आप ये सारी चीज़ें जो है दिन के 30-40 मिनट बच्चे को आराम से करा सकते हैं।
एक बहुत ही गंदी हैबिट होती है बच्चों की कि खाना खाते हुए उन्हें mobile चाहिए ही चाहिए, और हम पेरेंट्स भी दे देते हैं कि चलो ठीक है शांति से खाना खा लो, लेकिन ऐसा नहीं करना है। बच्चा घंटा बैठा रहेगा, टुकुर टुकुर करके खाना खाएगा, लेकिन कोई बात नहीं, mobile नहीं देना, आप उसके साथ बैठ के खाइए हमेशा। वो धीरे धीरे खाएगा, कुछ सोचेगा, रुकेगा, खाएगा, लेकिन mobile नहीं देना है। उसके अलावा आप बच्चे को रात को सोते हुए अगर आपको mobile नहीं देना है, जो कि आपको देना भी नहीं चाहिए, तो आप उसको स्टोरीज सुनाइए। You know it's very important to have that bond कि आप बच्चे को स्टोरी सुनाइए। जैसे हम अली बाबा चालीस चोर की सुनते थे, पंचतंत्र की सुनते थे, तो पहले नानी दादी से सुनते थे, पापा मम्मी से सुनते थे, तो अभी हमें भी वो टाइम निकालना पड़ेगा कि हम फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स बच्चे को स्टोरी सुनाएं और फिर उसको बोले कि अब तुम सो जाओ अच्छे से, ताकि हम कल फिर आपको और बेटर स्टोरी सुनाएंगे। सो, बच्चे को मोटिवेशन देना, वो बॉन्डिंग देना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑल्सो आपको ये सब करने के लिए खुद को तो you know firm रखना ही है, बच्चे को कॉन्स्टेंटली मोटिवेट करना है कि आप कितने अच्छे बच्चे हो, आप mobile नहीं देखते हो, अच्छा अगर आप ऐसा करोगे तो फिर I will you know take you to the mall, I will take you to the movies. अब आप बोलेंगे कि मैं बच्चे को ब्राइब कर रही हूँ। आप ये बताइए, जब आप अपने ऑफिस में अच्छा काम करते हैं तो आप भी एक्सपेक्ट करते हैं ना कि आपका बॉस आपको एक मेल लिखे या आपको रिवॉर्ड्स मिले या ऐसा कुछ भी मोटिवेशन फैक्टर। तो हम बच्चों को भी हमें मोटिवेट करना ही पड़ेगा। मैं नहीं कह रही कि उनको बड़ी बड़ी चीज़ों के लालच दो, उनको ये बोलो कि हाँ we will go to a picnic spot और we will take you to a holiday in another two months three months. तो ये सारी चीज़ें आप उसको बोल सकते हो, या जो भी उसकी फेवरेट है, मैं आपको ठीक है एक दिन आइसक्रीम खिला दूंगी मंथ में अगर आपको चाहिए। So you have to constantly keep motivating your child कि आप बहुत अच्छा कर रहे हो, आप बिल्कुल mobile नहीं देखते हो, आपका मैम जो है आपको बहुत प्रेस करेंगी, you will be the best student of the class. So ये सब करके ही आपके बच्चों का screentime धीरे धीरे कम होगा। ऑल्सो अगर आपके एक से ज़्यादा बच्चे हैं, दो बच्चे हैं, तो आप दोनों बच्चों का आपस में बॉन्डिंग क्रिएट करिए। तो जैसे अब मैं मायरा को मीरा के साथ एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करती हूँ कि चलो इसको खाना खिलाते हैं साथ में, चलो हम मीरा की नैपी बदलते हैं, चलो हम मीरा को वॉक पे लेके जाते हैं। या फिर क्या होता है कि जैसे अब मीरा भी बड़ी हो रही है, उसको भी एंटरटेनमेंट चाहिए। सो मैं क्या करती हूँ कि मायरा को बोलती हूँ कि आप उसको व्हील्स ऑन the bus हो गया, बेबी शार्क हो गया, सब गा के सुनाओ, डांस करके दिखाओ उसे। सो टीवी या mobile की बजाय वो डायरेक्ट उसके साथ इंटरेक्ट करती है। सो दोनों की बॉन्डिंग भी हो रही है और मायरा और मीरा का टाइम पास भी अच्छा हो जाता है एक साथ। और एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है कि आप अपने बच्चों को हाउस होल्ड कोर्स में इन्वॉल्व करें। बच्चा बहुत छोटा है, चार साल का है, पाँच साल का है, अरे अपनी प्लेट कैसे रखेगा, गिरा देगा, अरे ये कैसे करेगा, शूज़ कैसे रखेगा, मैं रख देती हूँ, कपड़े कैसे उतारेगा, नहीं। You know बच्चा ब्रश करना, अपनी प्लेट रखना, अपने लिए पानी लेना, ये सारे काम खुद कर सकता है। तो आपको उसको इन्वॉल्व करना पड़ेगा। प्लस मायरा तो बहुत ही ज़्यादा एंथुजियास्टिक है, तो वो तो कभी पापा के लिए सैंडविच बनाना, अंडे छीलना, पानी का ग्लास देना, ये सब भी करती है। And not because she is a girl, अगर मेरा लड़का भी होता तो मैं उसको सेम एक्टिविटीज़ कराती, क्योंकि ये सारी लाइफ स्किल्स डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा अगर आपके आसपास कोई एक्टिविटी है, जैसे टाइक्वांडो हो गया, बास्केटबॉल, स्केटिंग, फुटबॉल, स्विमिंग, ये सब हो गया, तो आपको ये सब बच्चों को करवाना चाहिए। तो जैसे हमने समर्स में स्विमिंग कराया था तो वो काफ़ी अच्छा था मायरा के लिए। तीन चार महीने उसने बहुत ही अच्छे से स्विमिंग सीखी है and I am very proud of her इतनी कम एज में। सो, उसी तरह से आप भी अपने आसपास देखिए कि क्या एक्टिविटीज़ बच्चे कर सकते हैं और उन्हें भेजिए। अगर आप खुद लेके नहीं जा पा रहे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप खुद भी बहुत बिजी हैं I am sure. So hire somebody ना और इन्वॉल्व समबडी एल्स। आपकी मम्मी पापा, आपके सास ससुर, बुआ, कोई भी है, उनको बोलिए कि वो लेके जाएं। सो, इतना टाइम तो दिन का एक दो तीन घंटा तो कोई ना कोई और भी निकाल सकता है। अदरवाइज मेड वगैरह है, आप उनको हायर करिए सब करने के लिए। ये सारी जो एक्टिविटीज़ होती है ना बच्चों के साथ, इसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा, इन्वॉल्व होना पड़ेगा। हमारे पेरेंट्स भी होते थे। और आपको सबसे बड़ी बात है थोड़ा सा फर्म और डिटरमाइंड होना पड़ेगा कि मुझे अपने बच्चों के साथ थोड़ा सा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा, वरना अगर हम बच्चों की हर बात मानेंगे, हर टैंट्रम पे बोलेंगे चलो वक्त के साथ वो सीख लेगा, तो ऐसे नहीं चलेगा। क्योंकि you know आजकल टीचर्स भी काफ़ी लीनियंट हैं, उनके भी कुछ गाइडलाइंस हैं कि वो एक हद से ज़्यादा बच्चों को कंट्रोल नहीं कर सकती हैं। So as parents we have to motivate them constantly. हमें उनके टैंट्रम्स को भी चेक में रखना है और उनकी लाइफ को आगे कैसे लेके जाना है वो हम ही शेप कर सकते हैं। ये सारे पॉइंट्स मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से ही थे। तो अगर आपके कोई क्वेरीज हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, मेरा हैंडल आपके सामने है। उसके अलावा आप कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हैं मुझे। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक और शेयर करिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। हमें इतना सारा प्यार देने के लिए बिग thank you. अपना ख्याल रखें एंड I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। Thank you.